अखिर कार जिस फिल्म का इंते चार भुच्प्रिया दर्सक बड़े ही बीस बरिसे कर रहे थे फाइनिले उस फिल्म को भुच्प्रिया बॉक्स उफिस पर रिलीज कर दिया गया जी हाँ हम बात कर रहे हैं सुपर स्टार के साड़ी लाल यादव की सबसे सफल फिल्म की सिरीज महंदी लगा के रखना 3 के बारे में जिहां आपको बदादे की महंदी लगा के रखना 3 बिहार और जहरकण के बॉक्स ओफिस पर फिल्म को रिलीज कर दिया गया फिल्म में रिलीज होते ही भूच प्रिया बॉक्स ओफिस पर फिल्म को चबरदस्त रिस्पॉंस देखने को मिला है जिहां आपको बदादे की मीडिया रिपोर्ट की खबर माने तो बिहार और जारगन के बॉक्स ओफिस पर करीब 70 से जादा सेंटर पर फिल्म को रिलीज किय और फिल्म में रिलीज होते ही भूच प्रिया बॉक्स ओफिस पर चबरदस्त रिस्पॉंस देखने को मिला है जिहां आपको बतादे की सिनेमा घरों में मेहंदी लगाके रखना थ्री को देखने के लिए दर्सकों की भारी भी रूमर्ट पड़ी है तो कई सिनेमा घरों मे से दर्सकों के चेहरे पर मायूसी सापसी जलकते है नजर आई तो कई सिनेमा घरों में टिकट की भारी मात्रा में बलैक होते हुए नजर आया है पसंद आये भी क्यों नहीं क्योंकि खिसाडी लाली आदब ने जिस तरीके से इस फिल्म में अबने किया है वो वाके में काब पाली दुबे के साथ इस फिल्म में आइटम तणका करते हुए नजर आ रहा है जो दर्सकों को काफी जादा पसंद आ रहा है तो वहीं खिसाडी लाली आदब इस फिल्म में नई एबनेतरी सहर अपसा के साथ इस फिल्म में लीड करेक्टर में नजर आ रहा है जो दर्सको को कापी जादा पसंद आ रहा है कुल मिला के कहा जाए तो खिसाडी लाल यादब की मेंदी लगा के रखना 3 पूरी तरह से पारी बारीक फिल्म है जिसे हर कोई भुच प्रयादर सक जरूर देखने को बनता है तो ऐसे मगर आप लोगों ने अभी तक खिसाडी लाल यादब और सहर अपसा की फिल्म नहीं देखा है तो आप अपने नस्दी की थेटर में जाकर फिल्म को जरूर देखिया और जिन लोगों ने खिसाडी लाल यादब की महंदी लगा के रखना 3 देख लिया है वह आप कमेंट करके जरूर बताया कि आपको खिसाडी लाल यादब, आम पर पाली दुब्या और सहर अपसा की मेंदे लगा के रखना थरी कैसी लगी